आप सभी का आपके अपने चैनल Ranjan study centre पर स्वागत है। आज ये वीडियो मैं वेस्ट बंगाल बोर्ड क्लास ट्वेल्व के स्टूडेंट के लिए लेकर आया हूँ। Political science का ये वीडियो अपडेट है, यानी राजनीतिक विज्ञान, और इस में एक लॉन्ग क्वेश्चन का डिस्कस हम करेंगे आज, भारतीय संसद की शक्तियाँ और कार्य, यानी इंडियन पार्लियामेंट का पावर जानेंगे हम लोग और उसके फंक्शंस को जानेंगे, क्या उसके कार्य हैं। तो इसी तरह के आपको चैनल पे आठ दस लॉन्ग वीडियो मिलेंगे, उसे देखिएगा, और शॉर्ट क्वेश्चन के वीडियो मिल जाएंगे, उसे देख लीजिएगा, ताकि एग्जाम में अच्छे से अच्छे अंक हासिल कर पाइएगा, क्योंकि कल आपका एग्ज़ाम है और आज ही सारे वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएंगे। पहले से भी कई सारे वीडियो डाले गए हैं, उसे भी एक बार ज़रूर देख कर जाइएगा। देखिए, तो भारतीय संसद में लिखिएगा क्या आप लोग इंट्रोडक्शन में, पहले भारतीय संसद में दो सदन होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा। इसीलिए भारत में द्विसदनात्मक व्यवस्था है। भारतीय संसद का निर्माण लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति के मिलने से होता है। बात करेंगे कार्य और शक्तियां का, तो भारतीय संविधान द्वारा संसद को अनेक प्रकार के कार्य और शक्तियां दी गई हैं, जिनमें से कुछ निम्नलिखित हैं। पहला क्या है? कानून बनाने की शक्ति। भारतीय संविधान द्वारा संसद का सबसे प्रमुख कार्य कानून बनाना है। भारतीय संसद संघ सूची, समवर्ती सूची के विषय पर कानून बनाती है। यह कानून दो तरह के होते हैं। पहला होता है साधारण विधेयक, दूसरा होता है धन विधेयक। तो पहला काम क्या है संसद का? कानून बनाना। दूसरा वित्तीय शक्ति। वित्तीय यानी पैसे से रिलेटेड क्या शक्ति है? भारतीय संसद के पास ही देश के पूरे संपत्ति या वित्त का नियंत्रण होता है। संसद द्वारा ही देश के संचित निधि से यानी सरकारी खजाने से खर्च किया जाता है। प्रतिवर्ष संसद द्वारा ही बजट पेश किया जाता है। अगला है संविधान में संशोधन की शक्ति। भारतीय संविधान में संशोधन या सुधार करने का अधिकार केवल संसद के ही पास होता है। जब संसद में कोई भी संशोधन अधिनियम पास हो जाता है, तभी संविधान में संशोधन या सुधार किया जाता है। अगला है चुनाव संबंधी अधिकार। भारतीय संसद के पास चुनाव से जुड़ी शक्तियां भी होती हैं, क्योंकि संसद के दोनों सदनों के सदस्य मिलकर राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं। अगला हेडिंग, राज्यों से जुड़ी शक्तियां। भारतीय संसद राज्यों के क्षेत्र, इसकी सीमाओं को बदल सकती है। ये राज्यों का गठन और विभाजन भी कर सकती है।
अगला है महाभियोग लगाने का अधिकार। भारतीय संसद के अनुच्छेद इकसठ के अनुसार संसद राष्ट्रपति, उच्च न्यायालय के जज एवं सर्वोच्च न्यायालय के जज के ऊपर महाभियोग लगाने का अधिकार दिया जाता है। इसके अलावा भी एक हेडिंग आप सभी देख सकते हैं, उस हेडिंग में लिखिएगा अन्य शक्तियाँ। किसी का भी शक्ति कार्य पूछेगा, एक लिखिएगा अन्य शक्तियाँ, और उसमें लिखिएगा सब में पॉइंट हेडिंग कि इन सभी शक्तियों के अलावा भी संसद के पास अनेक शक्तियाँ हैं जिनका उपयोग वे समय समय पर करते हैं। और इसके बाद निष्कर्ष। तो सबसे बड़ा बात है पॉलिटिकल में जो भी आपका लॉन्ग क्वेश्चन है वो आसान तभी बनेगा जब आपको हेडिंग्स याद होंगी। जैसे संसद का शक्ति में कानून बनाने की शक्ति, वित्तीय शक्ति, संविधान में संशोधन की शक्ति, चुनाव संबंधी अधिकार, राज्यों से जुड़ी शक्ति, महाभियोग लगाने का अधिकार और अन्य शक्तियाँ। ये हेडिंग अगर आप याद रखते हैं, एग्जाम में हेडिंग से ही लिखिएगा और उसी के अकॉर्डिंग आपको आंसर जो है आसानी से याद हो जाएगा। हेडिंग लिखिएगा, उसके अंदर में दो से तीन लाइन, चार लाइन जो भी आप लिख पाए अपने अनुसार वो ज़रूर लिखिएगा। यहाँ से चीज़ों को पढ़कर समझिए और एक एग्ज़ाम में अपना अकॉर्डिंग आंसर बनाइएगा, क्योंकि जितना आप अपने शब्दों में आंसर देंगे आपका आंसर उतना सटीक माना जाएगा। किताबी भाषा को रटना नहीं है और किताब से आंसर नहीं देना है, केवल हेडिंग पढ़िए और आंसर लिखिए। तो इसी तरह के और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन चैनल पर आपको मिल जाएंगे, चाहे वो राष्ट्रपति का कार्य हो, मुख्यमंत्री का कार्य हो, सर्वोच्च न्यायालय के गठन के बारे में हो, चाहे शक्ति किसे कहते हैं, पावर क्या है, शक्ति के कितने तत्व हैं। तो सभी वीडियो चैनल पर उपलब्ध हैं, जाकर जरूर देखिएगा। वीडियो को देखने के लिए लास्ट तक, चैनल पर जुड़ने के लिए आपका धन्यवाद।